नवश्कार दोस्तों, कोरोना वाइरस, जी हां दोस्तों, एक ऐसा संक्रमन जिसने आज विश्व के लगबग दोसों से अधिक जो देश हमारे हैं, उन सब को कही न कहीं परेशान कर रखा है, एक बहुत बड़ी तराजदी जिसके कारण आज विश्व में एक चिंता का ऐसा विश्व बना हुआ है, कि हम इस ताजदी से आखियो के से जीतेगे, दो लाग पिच्चासी अजार छेसुन अन्जार में, अभी तक इस वाइरस से संक्रमित लोगों का होजिटीव आना हमारे बीच में आ चुका है, और लगबग 11870 विश्व वर में मोते हो चुकी है, अ दोस्तों, कहीं प्रकार की जानकरिया, कहीं प्रकार के बचाओ के प्रिवेंशन, कहीं लोगों के माध्यम से, कहीं लोगों ने वीडियो के द्वारा आप तक पहुचाने का प्रियाज भी किया, देश की प्रदान मंत्री ने भी लोगों को सतरक किया है, साथी साथ बताया ह किस प्रकासले इस वीमारी से आसानीसे बचा जा सकता है. दोस्तो, सबी वीडियो से, सबी प्रिकॉशरर मेजर से एक बात तो ते हो चुकी है, कि इस वीमारी का वर्तमाल समय में कोई सटिक उलाज उप्लब्द नहीं हु, जो इलाज है, वो अब हमारे हात में हैं, और वो इलाज है, हम लोगों को हमें हमारे घरों में सुदक्षित रहना होगा, जब तक हम कोरोना को साथ लेकर भार से नहीं आए नहीं, तब तक कोरोना हमारी घर में प्रवेश नहीं करेगा, साथी साथ समू में बेटना, भीड में जाना, कहीं न कहीं किसी न किसी प्रकार स आज सबसे बड़ी चिंता का विशेग जो इस वीडियो को बनाने का हेतु है वह यह है कि अभी भी मैंने देखा है करजबों में गाओं में कहीं लोगों की मांशिक्ता इस प्रकार की बनी वही है कि कोरोना अभी शहरों में आया है अभी हमारे आ नहीं है मार्कीट प्लेस में भीर कोई अंदर नहीं आया, यहा तक की लोग एक दुसरे से हाथ मिलाते हैं गभरावी नहीं रहे कुछ लोग तो हाथ मिलाते समय बोलते हैं अभी हमारे आ नहीं हैं हम लोग सेफ हैं मेरा उन सभी भारतवास ही उसे नेवेदन है और साथ साथ विश्व के उन सभी लोगों से भी नेवेदन है जो कहीं न गई इस बात को सोचते हैं कि कोरोना अभी हमारे यां नहीं आया यह कोई पेले से बता के आने वाला वाइरस नहीं है नहीं इस वाइरस के सिंटमस आपको बड़ी आसने से दिख पाएंगे इसलिए मेरा दिवेधन है कि जो भी कज़वे के लोग है ग्रामीड सेत्र के लोग है वो बड़े सचेत रहे बड़ी अच्छी बात है कोरोना अभी तक उन तक नहीं पहुचा है और अगर साउधानी रखेंगे तो निशित रूप से कोरोना कभी उन तक नहीं पहुचेगा मेरा पेला इस वीडियो को बनाने का उद्देश ही था साथ इसाथ दूसरे एक बड़ा विशिण जो जानकरी में आया कि लोग गवरहाट दिखा रहे हैं कही न कहीं तीतर बितर होने का प्रयास करें कुछ लोग अफ़ा हैं फिला रहे हैं कहीं जगा शहरों में देखा गया कि दुकानों पर तीन-तीन किलोमेटर की लंबी राएं लगी है और वो कहीं न कहीं डेली यूज के सामान को इस प्रकार से खहिद रहे हैं जैसे अगले एक साल तक उज़े सामान खरिदना ही नहीं है दोस्तों सरकार कहीं बार के चुकी है किसी प्रकार की अनाची कमी हमारे देश में नहीं है किसी प्रकार की अन्य चीजों की कमी सरकार आने देना नहीं चाहती है ऐसे समय में भय के कारण भीडवाले स्थानों पर जाना इस प्रकार से समान खरीदना कि दूसरे लोगों को भी दिक्कत आ जा कहे न कहीं से बजार में अफराद अफरी की स्टिती बन रही है और इसी समय में कुछ ऐसे लोग भी है जिनने व्यापारी वर्ग के रूप में गिना जाता है वो इस प्रिस्थिती का फाइदा उठा कर कहे न कहीं हमारी जिन्दगी के साथ खिलवार कर रहे है दूसरा मुनाफ़क हो रही हम देख सकते हैं जो सामाने चीज़े हैं उनको भेंगी बिची जारी दोस्तों विश्व के अंदर इसी अनेक देश हैं अनेक लोग हैं जिनोंने ऐसे समय में उधार मन के साथ लोगों की सेवा करी है अब भारक सदेव अपनी प्राचिन संस्कृति में ऐसे अनेक उधारण दे चुका है जहां पर हमने वसुदेव कुटुबकम की भावना को तेरितार्थ किया है तो मेरा सभी व्यापारी बंदू से निविदन है चाए मास्क हो हो चाए सेरिटाइजर हो या देनिक उप्योग की कोई भी चीज़े हो उनको किसी भी प्रकार से अपने फाइदी के लिए ऐसी कीमत पर ना बेचें जिससे की देश के अंदर अफ्राद अफ्री की स्थिती बने तीसरा बड़ा जो समस्या लोगों को आ रही है कि हम अकेले घर में केसे रहेंगे दोस्तो प्रधार मंत्री जिने का है हम स्वस्त जग स्वस्त में कहूंगा मस्त रहे और गयस्त रहे दोस्तो हम अपनी अपने घर रहे ऐसी अनेक जतिविजिया है जो हम घरवालों के साथ बेच कर सकते है ऐसे अनेक मनोरजन के साधर है जो आज घरों में उतलब्द है और अनेक प्रकार की चर्चा है जो आज हम देनिक जीवन में कही न कहीं परिवारों के पास समय नहीं होने की कारण पीछे छोड़ चुके उन सब किरिया कलापों को करने का बड़ा आसान सामाध्या हम लोग घर में बेटकर कर सकते हैं मेरा निविदन है कि आप घर पर रहेंगे तो मस्त भी रहेंगे अव्यस्त लेने की कोई न कोई कारण ढूंड लेंगे चोथा और महलपड विशे ऐसे सभी राजनेता ऐसे सभी सामाजी कारिकरता जो शेत्र में कहीं न कहीं बचाओ की प्रेवेंशन के मेजर्स लोगों को बता रहे हैं ऐसे अनेक और राजनेता जो अब इस कड़ी में जुड़े नहीं है बेरा उनसे भी निविदन है ऐसे सभी MLA's, MP's, पार्षद, मंत्री कि वो भी अपने अपने शेत्र में एक वीडियो के माध्यम से उनकी जनता से गुहार करें उनकी जनता को प्रेवेंशन के मेजर्स बताएं ताकि अधिक से अधिक लोग इस कोरोना वाइरस के संक्रमंट से बस सके मैं मानता हूँ कि जन परतिनीदियों की बाते लोग सुनते हैं, समझते हैं और हर शेत्र का जन परतिनीदी उनके लिए चहेता होता है आप निश्चित रूप से बात करेंगे, उनसे समझाएंगे, वीडियो शेयर करेंगे, तो आपकी बात मानी जाएगी और कही नपनी जागरुपता फेलेगी साथ इसार मास्क सेरिटाइजर जैसी आउशक वस्त्वे यदि आपके माध्यम से, जीला प्रिशाशन के माध्यम से, निश्चले स्तर तक अगर पोच सके तो इसा प्रयास आउशक रूप से करना चाहिए, ये भी कही न कहीं बचाओं में कारगर साबिद होगा पाँचवा और एक और अविशे कि मेरा ऐसे बहुत सारे मोटिवेशनल स्पिकर्स जो वीडियो बनाते हैं, जो लोगों से इंट्रेक करते हैं, कहीं नगए बिजनेस आइडिया देते हैं, मेरा उनसे रेवेद रनी अब लोगों को एक सोशल बिजनेस आइडिया दिया जा अच्छे मास्क इस प्रकार से हमारे आसपास बन सकते हैं, ताकि किसी भी स्थिटी में, देश में, कभी भी किसी भी प्रकार से मास्क और सेडियो जिसी आवश्क वस्तों की कभी कभी डाए है साथी साथ देनी कुप्यों की वस्तों के लिए ये मोटिवेशनल स्पीकर लोगों को कहिन रखी और अधिक गाइड कर सकते हैं जिसके समस्यां खतम होगी अन्तीम और महत्पुर्ड सुझाओं मेरा सरकार से है कि जिस प्रकार से एक जनता कर्फियू का एक विशेश प्रयोग देश के मानी प्रधानमंति द्वारा किया गया और निशित रूप से सराहनी है देश का हर्वा व्यक्ति जो देश की वर्तमान इस्थिति को समझ रहा है और जानता है कि ये जनता कर्विव का कारिक्रम निशित रूप से कोरोना संक्रमन को कुछ हर्ट तक रोपने में कारगर साबित होगा दोस्तो जैसा कि अभी हमने देखा कि किस प्रकार से तेज गती में से इटली में इस वाइरस ने कितने अजिक लोगों को चपेट में लिया इटली जो स्वास्त शेवाओं में बहुत उननत देश है और उस देश के अंदर भी एक ऐसी स्थिती बनी कि इतने सारे पिक्षट एक साथ आ गए कि डॉक्टर्स और नर्सेस की टीम छोटी पढ़ने लगी असपता कही न कहीं कम पढ़ने लगे ऐसी समय में ये निड़े भी कही न की सुनने माया कि ऐसे लोग जो ज़्यादा संक्रमित हैं जो ज़्यादा बुजुर्ग है जिनको बचाना कठी नहीं उनको छोड़कर ऐसे लोगों पर पहले उपचार किया जाए जो कुछ कम संक्र संक्रमित हैं या ज्यादा जवान हैं दोस्तों यह स्थिधी भारत में भी बन सकती है अगर संक्रमित फेलता है तो इसी स्थिधी के कही न कहीं उपाई के लिए मेरा सरकार से भी निवेदन है कि एक वोलिंटेर टास्फोर्स का सरकार को निर्वान करना चाहिए ऐसे लोग जो कहीं न कहीं व्यापारी हैं करमचारी हैं इस देश के नवी वक हैं और उन लोगों को भी आवशक पढ़ने पर किस प्रकार की गाइडलाइन इसको फोलू करकर अधिक्तम लोगों को बचाया जा सकता है प्रिवेंशन मेजर्स दिये जा सकते हैं कुछ प्रिकोशन जो क् बचारी हैं उसको करा जा सकता है और देश को स्वस्त और सुरक्षि तरखा जा सकता है ऐसे सभी चेलिंजेस को लड़ने के लिए हमें इस प्रकार की वोलिंटे टास्टफोर्स का भी ब्लान बी के रूप दिरमान करना जाए हैं मैं जानता हूं सरकार हमारी सशक्त हैं प्रचेंशी के समय में ना केवल सरकार की मदद करेगी बलकि संपुर्ण आमजन को कही न कही सुरक्षित रखने में मददगार साविद होगी। निश्यत रूप से ये वीडियो कोरोना वायरस के संग्रमंट से केसे बचे उसका कही न गई एक अलग परिपेक्षवे समाधान आपको दे रहा है।